हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं विजय एजुकेशन। प्यारे साथियों, मैं बहुत बड़ा अपडेट आपको देने आया हूं AIIMS के बारे में। सभी बच्चे बड़े ध्यान से सुने और इस वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर करें। बच्चों, बात यह है कि आज 1 मई 2023 और आज शाम 5 बजे तक AIIMS के फॉर्म के फाइनल रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है। AIIMS ने फाइनल रजिस्ट्रेशन के डेट में बदलाव किया था और वो जो बदलाव की डेट है वो आज समाप्त हो रही है आपकी। आज आपके पास आखिरी मौका है। अगर किसी बच्चे ने AIIMS का फॉर्म पहले भर रखा है, बेसिक रजिस्ट्रेशन केवल करवाया हुआ है, या किसी के आरयूसी कोड जनरेट करवाया हुआ है और उसने फाइनल रजिस्ट्रेशन करवाया ही नहीं, तो अब भी आपके पास मौका है। मेरे प्यारे दोस्तों, अपने इंडिया के अंदर बड़े स्तर पर नए नए AIIMS COLLEGE खुल रहे हैं, AIIMS BSC NURSING के और AIIMS PARAMEDICAL दोनों के। तो मेरा आप सब बच्चों से आग्रह है कि आपने अगर AIIMS का रजिस्ट्रेशन करवा रखा है और फाइनल रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो ज़रूर करवाइए। और अगर आपने करा दिया है और आपका कोई साथी पीछे रह गया हो भूलवश, तो इस वीडियो को इतना शेयर करना कि प्रत्येक विद्यार्थी को ये पता चल जाए कि आज शाम 5 बजे तक AIIMS के फॉर्म भरने की अंतिम तिथि है, लास्ट डेट है। ये देख लीजिएगा, यहाँ पे क्लियर मेंशन किया हुआ है, ठीक है। इन्होंने यहाँ लिख दिया है कि भैया आज आप शाम 5 बजे तक, 1 मई 2023 शाम 5 बजे तक जो है आप क्या कर सकते हो बच्चों, अपने फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है कि नहीं बच्चों? बिल्कुल जी बिल्कुल। तो इस बात का आपको क्या रखना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा। लेकिन मौका आज शाम 5 बजे तक ही है भाई, मौका आज शाम 5 बजे तक है। क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल क्लियर है जी। इसके बाद में मेरे प्यारे साथियों, अगर मैं आपको बात करूं कि भाई अपना जो विजय एजुकेशन है, यहाँ पर आपको AIIMS के लिए एक बहुत ही स्पेशल क्रैश कोर्स का बैच मिल रहा है। तो आप तुरंत Vijay Education APP DOWNLOAD करके क्रैश कोर्स ज्वाइन करके पढ़ाई शुरू कर दो बच्चों। AIIMS ने एक बार BSc NURSING की डेट को बढ़ा दिया है, शायद बार बार डेट नहीं बढ़ेगी। इस बार आपको मौका मिला है, बहुत सारे नए AIIMS खुल रहे हैं और ये मौका मेरे दोस्तों कहीं ना कहीं आप मेहनत करके हासिल कर सकते हो।
एक गवर्नमेंट सीट पर आप काबिज हो सकते हो। और बच्चों, आप इस बैच में जुड़ करके तैयारी करिए और पहले AIIMS का एग्ज़ाम दीजिए और फिर आप अपने स्टेट का एग्ज़ाम, राज्य स्तर पर भी एग्ज़ाम होते हैं, वो भी दीजिए। मैं तो ये कहूँगा प्रत्येक विद्यार्थी कम से कम तीन फॉर्म भरें। कितने फॉर्म भरें? तीन फॉर्म तो ज़रूर भरें, तभी जाकर के मेरे दोस्तों एक अच्छा COLLEGE हमें मिलेगा। ठीक है कि नहीं? बिल्कुल। और ज़्यादा जानकारी के लिए बच्चों आप इन नंबरों पे कॉल कर सकते हो, 9828721229। दूसरा नंबर है 8302199394। आप इन हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हो और आप अपना ऑनलाइन बैच अपनी Vijay Education APP के अंदर एक सीट अगर आप रजिस्टर्ड कराना चाहते हो, क्रैश कोर्स की सीट आप बुक कराना चाहते हो, तो अपनी टीम को कॉल करके भी आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। ठीक है, बिल्कुल। अब मैं बात करूंगा कि सर एडमिट कार्ड कब आएंगे। देखो बच्चों, एडमिट कार्ड एग्जाम से सात दिन पहले आते हैं, ठीक है ना। तो लगभग BSc NURSING के एडमिट कार्ड जो हैं जून के फर्स्ट वीक में आएंगे और PARAMEDICAL के उससे करीब करीब दस दिन पहले, यानी मई के आप यूं समझ लो बीस मई के आसपास आएंगे PARAMEDICAL वालों के। ठीक है ना, बिल्कुल। हाँ, अब बच्चों मैंने AIIMS के बच्चों के लिए जो मॉडल पेपर तैयार किए थे वो अब आज से आपको मिलने शुरू हो जाएंगे Vijay Education APP के अंदर। आज शाम से, लगभग आज शाम तक मॉडल पेपर जो है मैं डालने शुरू कर दूंगा। ठीक है ना। आज लगभग हिंदी मीडियम का और इंग्लिश मीडियम दोनों का मॉडल पेपर डल जाएगा। इंग्लिश का तो कन्फर्म डल जाएगा। अब AIIMS के बैच में कंटिन्यू ये मॉडल पेपर आते रहेंगे बच्चों। आपको बस इन मॉडल पेपर को सॉल्व करना है। वैसे इनका सॉल्यूशन भी मैं साथ में भेजूंगा, फिर भी पहले आपको एक दिन पहले केवल मॉडल पेपर भेजा जाएगा, सॉल्यूशन नहीं भेजा जाएगा। ठीक है ना। आपको खुद प्रैक्टिस करना है, बाद में अगले दिन सॉल्यूशन आ जाएगा। तो Vijay Education के अंदर जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं उनसे मेरा निवेदन है कि बच्चों अब थोड़ा टाइम पीरियड बढ़ाओ पढ़ने का। ठीक है ना, बिल्कुल। और किसी एक चीज़ को लेके मत बैठो। डेली डेली दोस्तों कम से कम फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, इनका एक एक टॉपिक आप सेल्फ स्टडी में कंप्लीट करो। और लगभग एक एक टॉपिक अपन क्रैश कोर्स के अंदर जो वन शॉट क्लास चल रही है इसमें अपन कंप्लीट कर रहे हैं, है कि नहीं है? बिल्कुल। तो दोस्तों बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं। अब जैसे जो जनन तंत्र का टॉपिक है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, तो अब मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम अगर पूरी तरह से पढ़ना हो तो कम से कम एक सप्ताह टाइम लगता है, ठीक है, या दस दिन का टाइम लगता है स्कूल के अंदर बच्चों को पढ़ने में, कोचिंग में बच्चों को पढ़ने में। वो टॉपिक महज मैंने दो क्लास के अंदर कंप्लीट करा दिया है क्रैश कोर्स में, और बहुत शानदार तरह से।
ठीक है ना। तो इस तरह से मेरे दोस्तों स्टडी होती है, ठीक है ना, एक यूनिक तरह से स्टडी होती है और वो हम सब मिल करके करवा रहे हैं, ठीक है ना। तो मेहनत बच्चों आप भी बहुत कर रहे हो, ठीक है, अपने गुरुजन भी बहुत कर रहे हैं, तो मुझे लगता है इस बार हमारी ये मेहनत कामयाब हो जाए, बस यही सबसे बड़ी बात है। लेकिन ये कामयाब होगी कब? जब आप सपोर्ट करोगे, जो भी चीज़ हम बताते हैं वो आप पढ़ोगे और डेली अपनी निगाहें किताबों के ऊपर रखोगे, अपने टेबल पर हमेशा बुक्स रखोगे, फालतू का एक मिनट का टाइम ख़राब नहीं करोगे, तो बच्चों आप कामयाब हो जाओगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं तो कहता हूँ एग्ज़ाम तक घर से बाहर मत निकलना मेरे लाडलो, घर से एक कदम बाहर मत रखना, प्लीज़ निवेदन है। चाहे कितना भी ज़रूरी काम हो मेरे दोस्तों, आपको घर पे टिके रहना है और पढ़ते रहना है और आगे बढ़ते रहना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मैं सेशन को एंड करूं इससे पहले फिर वही घोषणा कर रहा हूं, फिर वही बात कर रहा हूं। आज AIIMS BSC NURSING और AIIMS PARAMEDICAL के फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। आज एम्स के अंदर वही बच्चा फॉर्म भर सकता है जिसका पहले बेसिक रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करवाया हुआ है, जिसके बेसिक रजिस्ट्रेशन के साथ अपने फोटो और साइन अपलोड किए हुए हैं, वो बच्चे आज अपना आरयूसी कोड लेकर के तुरंत फाइनल रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ये आपके पास अंतिम मौका है बच्चों, इसके बाद और कोई मौका नहीं मिलेगा। अब आपको और क्या करना है एम्स के लिए, तो बच्चों देखो, अब आपको एम्स के एग्जाम की जो डेट है उससे पहले पहले आपको जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास प्रमाण पत्र बनवा लेने हैं। अगर आप नहीं बनवा पाए एग्जाम की डेट से पहले तक, तो फिर आप जनरल कैटेगरी में शामिल हो जाओगे। अगर मान लो आपकी ओबीसी कैटेगरी है, आप जनरल में चले जाओगे। एससी कैटेगरी है, आप जनरल में चले जाओगे। ईडब्ल्यूएस है, आप जनरल में चले जाओगे। इसलिए अपने अपने जाति प्रमाण पत्र बेटा अपने पापा जी को, अपने बड़े भाई को या किसी रिलेटिव को बोल देना कि भैया कंप्यूटर सेंटर पे जाके मेरा कास्ट सर्टिफिकेट ऑनलाइन करवा दो, वो करवा देंगे, ठीक है ना बच्चों, बिल्कुल। और जो जाति प्रमाण पत्र विशेषकर जो ओबीसी के बच्चे हैं, एमबीसी कैटेगरी के बच्चे हैं, वो अपना कास्ट सर्टिफिकेट सेंट्रल गवर्नमेंट वाला बनाएं। वो जब आप अप्लाई करोगे ना ऑनलाइन, तो वो कंप्यूटर सेंटर वाला खुद ब खुद कर देगा, कोई दिक्कत नहीं है, सेम प्रोसीजर है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।